उन्नीस सौ चौवन से जब से ये सीट अस्तित्व में आई है तब से इस पे गांधी परिवार का ही कब्जा रहा है। इंदिरा गांधी को इमरजेंसी के बाद एक चुनाव में केवल हार का सामना करना पड़ा। राहुल गांधी चुनाव मैदान में हैं और उनके सामने भाजपा से दिनेश प्रताप सिंह। उत्तर प्रदेश की Raebareli Lok Sabha Seat एक ऐसी सीट है जिसकी चर्चा इन दिनों पूरे देश में है। यह सीट कांग्रेस परिवार की एक परंपरागत सीट रही है। उन्नीस सौ चौवन से जब से यह सीट अस्तित्व में आई है तब से इस पे गांधी परिवार का ही कब्जा रहा है। इंदिरा गांधी को इमरजेंसी के बाद एक चुनाव में केवल हार का सामना करना पड़ा, लेकिन उसके बाद में कांग्रेस इस सीट पे कभी नहीं हारी है। इसलिए कांग्रेस का दावा इस सीट पे और भी ज़्यादा मजबूत हो जाता है। फिलहाल इस सीट पर इस बार राहुल गांधी चुनाव मैदान में हैं और उनके सामने भाजपा से दिनेश प्रताप सिंह हैं। दिनेश प्रताप सिंह उत्तर प्रदेश सरकार में एक मंत्री भी हैं और मुकाबला बड़े आ, उस दौर में पहुंच गया है क्योंकि कांटे का मुकाबला माना जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जहां कांग्रेस का गढ़ है इसलिए कांग्रेस का पलड़ा लोग भारी मान रहे हैं, लेकिन बीजेपी भी बूथ स्तर तक यहां पर अपने कार्यकर्ताओं की एक फौज तैयार करके बैठी है, तो इसलिए बीजेपी के भी अपने दावे हैं। आज हम Raebareli के सहजौरा में हैं और यहाँ पे हम लोगों से जानेंगे, यहाँ किसान हैं, ग्रामीण हैं, कि किस तरह का माहौल है, वो क्या सोचते हैं और किसके हक में फैसला सुनाने जा रहे हैं। सबसे पहले तो शेखर जी से, आपकी आपका ये फार्म हाउस है, इसमें बहुत आ, मतलब यहाँ पे गौशाला भी है और आप बड़ी नेचुरल तरीके से खेती करते हैं, तो ये क्या लगता है कि किसान कहाँ बैठता है, किसानों के हक में कौन सी सरकार ठीक है?
जी। जी। जी जी जी। देखिए, आपको मैं बड़े स्पष्ट तरीके से बताऊं, इस जितनी भी सरकारों ने आज तक मैंने देखा, किसानों को लेकर के किसी के लिए कोई बड़ा वो नहीं है, किसी के पास कोई बड़ा रणनीति नहीं है। किसान बहुत ही अंतिम पायदान पर है। कांग्रेस ने ज़रूर अपने मैनिफेस्टो में एमएसपी गारंटी की बात कही है, लेकिन केवल वही एक समस्या का समाधान नहीं हो सकता है। आज अगर भारत को विश्व गुरु बनाने का आप दावा कर रहे हैं तो किस आधार पर आप विश्व गुरु बनाएंगे? हमारे पास था ही क्या? पूरी दुनिया किसानी सीखने और जानने और किसानी के साथ देखने के लिए पूरा विश्व भारत आया, लेकिन आज किसानों की स्थिति क्या है कि कोई भी किसानों की तरफ देखना नहीं चाहता है। तो मैं बड़े ही बेबाकी से राजनीतिक दलों से पूछना चाहता हूं कि उनके पास किसानों को लेकर के क्या कार्यक्रम, उस कार्यक्रम के साथ अगर कोई भी राजनीतिक दल इस समय आ जाए तो निश्चित तौर पर उसकी विजय ही होगी।
जो दूसरी चीज़ ये बताइए कि आप Raebareli सीट से हैं आप लोग, और यहाँ का जो एक चुनाव का मिजाज है, वो मिजाज कुछ बदला हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये सीट सोनिया गांधी पिछले बार यहाँ से चुनाव लड़ी भी और जीती भी, ये इकलौती सीट थी जो उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को मिली थी। तो इस बार किस तरह के समीकरण है?
देखिए, ऐसा लग रहा था कि क्या होगा, असमंजस की स्थिति थी। दो बातें बड़ी ही मज़ेदार रहीं। कांग्रेस ने बहुत बहुत ही अंतिम समय में अपने कैंडिडेट यानी राहुल गांधी को घोषित किया कि यहाँ से लड़ेंगे, तो पूरा मीडिया फोकस इस सीट पे पूरे विश्व का, पूरे भारत का लगा था। राजीव गांधी जी के आने से यह सीट निश्चित तौर पर एक टफ कंपटीशन हो गया है। दिनेश प्रताप सिंह जी को इस सीट से चुनाव जीतने में मशक्क़त करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, उनको कोई वॉकओवर मिलने वाला नहीं है। कांग्रेस की ये परंपरागत सीट थी, विपरीत समय में कांग्रेस के सिवा यहाँ कोई जीता नहीं। आज भी यहाँ की जनता के मन में कांग्रेस को लेकर सॉफ्ट कॉर्नर है। लेकिन एक बड़ी विडंबना देखिए कि सोनिया गांधी स्वयं यहाँ नहीं आई, बहुत दिनों से अपने सांसदीय काल में नहीं आई, और जो ज़मीनी समस्याएं हैं, लोगों का मन होता अपने प्रतिनिधि से मिलने का, वो पीड़ा हमेशा से कांग्रेस ने यहाँ की जनता को दिया है, ये बात सही है। किंतु मैं ये नहीं कहता कौन जीतेगा कौन हारेगा, इस इस विवाद में हम किसान क्यों फंसे, लेकिन ये निश्चित तौर पर है कि ये चुनाव बहुत ही मज़ेदार होने जा रहा है, बहुत ही मेहनत कश होने जा रहा है, और किसी भी कैंडिडेट के लिए, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे भाजपा हो, मेरे ख्याल से ये आसान चुनाव नहीं होगा।
नहीं होगा। तो इन्होंने कहा कि ये चुनाव बिल्कुल आसान नहीं है जैसा कि ये समझा जा रहा है, क्योंकि एक तरफ तो कांग्रेस की वो सीट है, परंपरागत सीट रही है कि जहां से कांग्रेस एक बार छोड़कर कभी हारी नहीं, और दूसरी तरफ बीजेपी के लिए यहां पैर जमाने वाली स्थिति है। तो हम कुछ महिलाएं भी हैं, ग्रामीण महिलाएं हैं, और इनका क्या सोचना है, क्योंकि ये रोज़ आ, कई समस्याओं से गुजरती हैं, इनको चूल्हा चौका के साथ साथ खेती किसानी भी करती हैं, तो वो क्या सोचती हैं, क्योंकि राहुल गांधी ने पिछले दिनों महिलाओं को लेकर बड़े ऐलान किए कि वो उनकी सरकार आई तो एक लाख रुपए तक की हम सहायता देंगे और महिलाओं के लिए हम पेंशन देंगे, महिला लड़कियों की शिक्षा के लिए बात कही, बहुत सारे वादे किए। तो वो कितना इस उनके वादों से कितनी मतलब विश्वास करती हैं, हम उनसे जानते हैं। ये बताइए कि आप लोग राहुल गांधी को जानती हैं? हाँ? बताइए, आप जानती हैं राहुल गांधी को?
हम नहीं बोलेंगे।
राहुल को जानती हैं कि नहीं जानती हैं? अरे बताइए, कौन है राहुल गांधी?
जानते हैं। आओ ना बोलो।
हाँ?
ये से बोलो।
तो ये बताइए कि हाथ के पंजे को वोट मिलेगा कि कमल को?
हाँ बताइए।
बताओ बताओ भक्ति बता दो कुछ बता दो नहीं तुमका जो तुम्हारे वहाँ हुआ।
हाँ क्या हुआ
अरे कहूँ तो बताओ
कुछ नहीं।
बताइए।
हाथ के पंजे को।
हाथ के पंजे को क्यों? हाथ के पंजे को, कमल के फूल को क्यों नहीं? ऐसा क्या है राहुल गांधी में जो बीजेपी में नहीं है? बीजेपी बहुत कुछ कर रही है, महिलाओं को, हाँ, महिलाओं को उनके हक की बात करती है और महिलाएं सुरक्षित हुई हैं, कानून व्यवस्था अच्छी हुई है, घर घर राशन पहुंच रहा है, फिर भी?
हाँ मिल तो रहा है लेकिन चलो कमल के फूल में ही देंगे।
अच्छा, मतलब हमारे <laughs>
हाँ। अभी तो हमारी वोट ही नहीं आती पहली बात तो।
हाँ, तो महिलाएं का क्या, महिलाओं क्या सोचती क्या है महिलाएं?
अभी नहीं आई।
मतलब ये लगता है कि नहीं ये राहुल गांधी का आ, पूरा क्षेत्र रहा है या मतलब एक कांग्रेस का गढ़ रहा है, तो क्या कांग्रेस को मौका मिलना चाहिए?
हाँ मिलना चाहिए।
मिलना चाहिए। ये है। तो और भी है कुछ, हम लोग और किसान भी हैं यहाँ पर, हम बात करते हैं। क्या नाम है आपका जरा?
जी राम से जीवन।
राम सबजीवन जी, ये बताइए कि किसान क्या इस दस सालों में खुशहाल है?
अब कहाँ खुशहाल है,
कहाँ खुशहाल है?
हैं?
परेशा परेशानी तो है ही है भाई।
क्या परेशानी है?
जानवर वही रात रात ताकने जाना पड़ता है और क्या, कोई यही दिक्कत है और कोई दिक्कत हाँ हाँ बाकी तो ठीक है।
यही परेशानी है, बाकी खुशहाली है? अनाज का दाम वो मिल रहा है?
हाँ मिल रहा है।
तो क्या लगता है कि Raebareli के चुनाव में आ, किसानों की खुशहाली का मुद्दा रहेगा या गांधी परिवार का मुद्दा रहेगा?
अब सर क्या बता सकते हैं, हम नहीं कुछ बता सकते इस बारे में।
क्यों, वोट तो किसी को देंगे ना?
हाँ जी देंगे देंगे तो वोट।
हाँ, तो बताएंगे कि नहीं बताएंगे किसी को?
अब सर इतना तो ज्ञानी तो है नहीं कि कौन जीतेगा। <laughs>
नहीं, हम जीतने हारने की बात ही नहीं कर रहे हैं, हम कहें कि किसको वोट मिलना चाहिए।
हाँ नहीं कुछ नहीं तू।
भाई भाजपा कह रही है कि विकसित भारत बनाना हो, विकास चाहिए तो वोट दीजिए।
हाँ भाजपा को दे दियो।
कांग्रेस कहती है कि नहीं कांग्रेस, आ, आपने इतना लंबा समय देखा, हमने Raebareli को बहुत कुछ दिया, रेल कोच फैक्ट्री से लेके बहुत कुछ यहाँ पे विकास किया, एम्स दिया, ये दिया, दुनिया भर की चीज़ें।
हाँ कांग्रेस को छोड़ो पीछा।
तो आप किसको देखते हैं?
अब सर क्या बता पाएंगे, हम कुछ नहीं
नहीं बता पाएंगे।
नहीं बता पाएंगे।
बताए जी।
आप बताइए, आप बताइए कि क्या है, क्या लगता है कि कि आप किसान हैं और खेती किसानी का में मतलब खेती किसानी में कौन सी सरकार ठीक थी?
क्या बताइए? हाँ। जी।
कांग्रेस की सरकार को भी आपने देखा?
अरे सरकार तो ये ठीक थी कम से कम अनाज दे रही सारा कुछ दे रही।
अच्छा,
पैसा भी मिल रहा खेती का।
पैसा भी मिल रहा खेती का, मगर ये सांड छुट्टा पशु ये तो
हाँ।
यही यह दिक्कत है एक दिक्कत साण वाली खाली दिक्कत है
साड़ छुट्टा पशु साड़ के दिक्कत ये
हाँ।
किसान परेशान है।
हाथों पाए टूट जाते रात में जा नहीं पाई।
हाँ।
हम्म,
हाँ।
दिक्कत यह है किसानन के।
बस यह दिक्कत है किसानों का।
तो फिर किसको मौका मिलना चाहिए यहाँ? क्या राहुल गांधी किसको?
अरे मौका दिया जाएगा।
गांधी परिवार को मौका मिलेगा?
अब क्या पता गांधी को मिलेगी इनको मिले, इन्हीं को मिल सकता है।
हाँ, वो तो वक्त बताएगा, है?
हाँ। हाँ वक्त बताएगा, टाइम समय है ना।
समय बताएगा।
हम्म।
तो और क्षेत्र में कोई मुद्दा है कि जिसको लेकर आप लोगों की कोई बात है या नाराजगी है?
हाँ वो तो आप घूम सकते हैं तभी पता चलेगा।
नहीं, हर व्यक्ति का एक मुद्दा होता है कि नहीं कि सड़कें नहीं अच्छी हैं, विकास नहीं हो रहा, या हमें
हाँ।
नहीं
समय
नहीं विकास तो यहाँ
विकास सड़क
से खाद।
सड़कें वड़कें तो यहाँ सब कंप्लीट हैं,
सब भाजपा सरकार में वो सब
हम्म,
विकास तो है।
ठीक है।
भाई किसानों के लिए एक बड़ा मुद्दा ये भी है कि
हाँ जानवरों का मुद्दा है बस,
हाँ सब किसान
हाँ, कि
और कोई मुद्दा नहीं।
यहीं और रोड तो
खाद खाद की बोरी में से यूरिया घटती जा रही है।
हाँ यूरिया भी घटती जा रही है।
हाँ ये भी सुना है।
हाँ हाँ, चालीस किलो आने वाली है।
हम्म, चालीस किलो आने वाली, दाम वही।
<laughs> और दाम वही है दाम वही
दाम वही,
हाँ।
है सुने हैं।
दाम वही, काम वही, और हाँ, तो फिर क्या डालेंगे
अरे यूरिया तो डालने ख़त्म कर दे। अरे डालेंगे क्या उसी खेत में,
अरे त्रिपाठी जी यहाँ खाद खुद बनवाओ
भाई?
खाद खुदे बना रहे, गोबर डाले।
खाद यहाँ खुद गोबर खाद खाद के यहाँ जनता काम है नहीं।
अरे तो भाई त्रिपाठी जी, त्रिपाठी जी, त्रिपाठी जी मुफ्त में तो देंगे नहीं, आपसे कहेंगे कि पैसा दीजिए।
नहीं बनावत खुद बतावत है ना
हाँ
हैं,
यहाँ।
हाँ हाँ सही पैसा देंगे।
पैसा देंगे।
हम्म, हम्म,
पैसा ना ले बनावे हुआ खुद बताए दे बुला करके घर में सबका।
अच्छा, हाँ, तो बना रहे हैं आप लोग, बना उससे तैयारी पूरी।
आज नहीं हाँ तैयारी पूरी है अब जो खाद जहाँ बंद हो गई जहाँ बनाओ शुरू हो जाइए।
हम्म,
अच्छा, तो क्या स्थिति है, कुछ बदलाव होगा Raebareli में?
हाँ। Raebareli में काम बदलाव तो मुश्किल है।
मुश्किल है, जैसा है वैसा ही चलेगा।
चलिए वैसे है।
हाँ, मतलब अभी भी हाँ पंजे को भरोसा है। हैं,
भरोसा तो भाई है सही है।
भरोसा है। तो भरोसा क्या देखकर है?
अरे सरकार खाली राष्ट्रीय नेता की राहुल आई यही जनता चिल्ला रही सब।
बस यही जनता चिल्ला रही।
बस मेहरिया कौनी जो है सब कहते हैं अरे हम सोनिया जी के लड़का हैं उन्हीं के दिया वोट।
अच्छा, ये हाल है,
हाँ जनता यह यह तो जनता सब चिल्ला ही रही मेहरिया सब जो है आफत मचाए।
हाँ आप बाजार
बड़ी समस्या है। संजय जी बताइए, क्या है, क्या लगता है आपको, क्या माहौल है
जी। भाई भाई साहब माहौल तो दोनों लोगों का है।
दोनों लोगों का?
जी लेकिन विकास विकास तो सर बीजेपी सरकार से ही हुआ है।
तो विकास कहाँ है?
जी जी नहीं।
अच्छा, कांग्रेस में नहीं हुआ? अरे कांग्रेस में तो चारों तरफ रेल कोच फैक्ट्री से।
तो रेल कोच फैक्ट्री लगी है लेकिन यहाँ का कोई भी आदमी लगा हो तो बताइए आप।
हाँ,
नौकरी मिली
हाँ?
अरे तो नौकरी मिली कि नहीं लोगों को?
तो
कहीं का हो उससे क्या मतलब, रोजगार तो है ही।
नहीं हियाँ के आदमी नहीं लागे हैं
यहाँ
हाँ
तो बन का
यहाँ का आदमी ना लगे।
जी Raebareli का कोई नहीं।
सही बात सही बात सही बात।
अच्छा, एम्स बना तो इलाज नहीं मिल रहा है?
जी इलाज तो मिल रहा है लेकिन सुबह तीन बजे तड़के जाओ तो लाइन लगाओ फिर भी
जा।
अरे तो फिर क्या, तो क्या आप क्या
नंबर आए ना आए।
भर्ती हुए कहो ना हुए।
चाहते हैं कि डॉक्टर घर पे आए आपके?
नहीं।
नहीं हुआ पहुँचबो करो भर्ती नहीं कही रहे हैं।
हाँ।
हाँ, तो ये है।
जी।
बाकी खेती किसानी को लेकर कौन सी सरकार ठीक है?
जी। बीजेपी।
बीजेपी ठीक है।
जी।
कहाँ, किस किस लिहाज से आप बताइए थोड़ा।
बीजेपी में हर अनाज का पैसा जो है अब दोगुना मिल रहा।
दोगुना मिल रहा है।
जी।
अच्छा, और किसान तो बहुत वहाँ पे हरियाणा में वहाँ धरने पे बैठे हैं, दो ढाई महीने से कह रहे हैं कि पैसे नहीं मिल रहा है, एमएसपी और ज़्यादा होनी चाहिए अनाज की।
नहीं, पहले कांग्रेस की सरकार में गेहूँ जो है वही चौदह पंद्रह रुपये में बिक रहा था, आज तेईस चौबीस रुपये में बिक रहा है।
हम्म। संतुष्ट हैं आप इतने से?
और किसान मतलब सब किसान पीएम किसान का पैसा भी मिल रहा है।
हम्म। पीएम किसान का पैसा मिल रहा है, तो वो एक बड़ा सहारा है।
जी। जी, अनाज मिल रहा।
तो इन किसानों का यही कहना है कि पीएम किसान का पैसा मिल रहा है, अनाज के अच्छे रेट मिल रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं नाराज़गी इस बात को लेकर है कि जो छुट्टा पशु हैं उनकी फसलों को नुकसान पहुंचा जाते हैं। युवा भी हैं बहुत हमारे साथ में, कुछ युवाओं से भी बात करते हैं कि वो क्या सोचते हैं। आप लोग क्या सोचते हैं? हैं? क्या सोचते हैं, मुद्दा क्या है चुनाव का?
चुनाव अच्छा हो।
नहीं, मुद्दा मुद्दा मतलब युवा तो सोचता है कि हमें रोजगार मिले, हाँ, हमारी तरक्की हो, आ, आ, रोजगार कोई सरकार दे रही है कि नहीं?
हाँ। दे रही है।
कौन सी सरकार दे रही है?
अरे यही राहुल गांधी।
राहुल गांधी रोजगार दे रहे हैं? कहाँ दे रहे हैं? राहुल गांधी तो सरकार में ही नहीं है।
मोदी दे रहे हैं।
मोदी दे रहे हैं?
जी।
तो फिर दोनों अगर दे रहे हैं तो किसी एक को चुनेंगे ना।
हाँ, इतने समय तो मोदी दे रहे हैं भाई।
दे रहे हैं?
जी।
अच्छा, सही है। क्या आपका कहना है? हम्म, है?
ठीक है सर। ठीक है।
ठीक है।
जी।
तो युवा किसको चुनेगा, राहुल को कि
राहुल को सर।
राहुल को?
जी।
अरे राहुल में ऐसा क्या है?
सर वो बढ़िया काम करता था पहले।
पहले, अब नहीं,
जी। अब तो मोदी की सरकार है सर ना।
तो इस वजह से काम नहीं कर पा रहे हैं।
जी।
अच्छा, राहुल बहुत उस तरह से बोलते हैं उल्टा सीधा, तो क्या लोग विश्वास कर लेते हैं क्या? उनको बहुत विश्वास नहीं होता है, कहते हैं कि कुछ भी बोल देता है, आलू से कभी सोना बना देते हैं तो कभी हाँ वो कहते हैं कि एक चुटकी में गरीबी भगा देंगे।
<laughs> जी।
हैं? यकीन है तब भी?
हम्म सर एक ही नहीं नहीं।
तो यहाँ लोगों का यही कहना है कि ये सीट चूँकि गांधी परिवार से जुड़ी रही है और इस सीट पे इन तमाम लोगों ने, महिलाएं भी हैं, युवा भी हैं और यहाँ पर बुज़ुर्ग भी हैं, हर तरह के लोग हैं और इन लोगों ने अपनी एक राय बेबाकी से रखी है। राय इन्होंने ये रखा है कि कांग्रेस परिवार ने अपने शासनकाल में यहाँ पे बहुत से विकास कार्य किए हैं और कहीं न कहीं उन्हीं कार्यों के चलते आज भी लोगों की एक जो एक विश्वास है वो बना हुआ है कहीं। लेकिन ज़्यादातर लोगों का ये भी कहना है कि मोदी सरकार अच्छा काम कर रही है, इसलिए उसको भी मौका देना चाहिए। कुल मिला के चुनाव यहाँ 20 मई को है और 20 मई को जिस तरह का चुनाव है उस चुनाव को देखते हुए ये बड़ा कहना मुश्किल होगा कि यहाँ पर कमल खिलेगा या हाथ का पंजा दिखेगा, वो एक मतगणना के दौर में ही पता लगेगा। लेकिन फ़िलहाल में अभी भी लोगों की जो एक कह सकते हैं कि एक विश्वास है, एक लोगों का एक गांधी परिवार में अभी बना हुआ है, वो उसको तोड़ पाना आसान नहीं होगा। dharmendrasingh, kisan tak, Raebareli.